हेलो दोस्तों, Car Duniya से मैं विनय एक बार फिर से आपका स्वागत करता हूँ। आज मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ Ford Freestyle 2021 variant. Ford Freestyle 2021 पे आ रहे हैं इस समय तीन वेरिएंट, Titanium, Titanium प्लस और इसमें एक फ्लेयर एडिशन भी आता है। आ, इसमें बेस एंड वेरिएंट एम्बिएंटे को अब डिसकंटिन्यू कर दिया गया है। अब Titanium वेरिएंट जो है वो बन गया इस गाड़ी का बेस वेरिएंट या Starting Variant आप कह सकते हैं। ये गाड़ी आपके सामने खड़ी हुई है, इसका बेस एंड वेरिएंट आप कह लीजिए Titanium है। आज इसके बारे में हम करेंगे बात और आपको दिखाएंगे इस गाड़ी के एक्सटीरियर, इंटीरियर्स और सारे फीचर्स को। दोस्तों, किसी भी गाड़ी के Spare Parts को परचेज करना बहुत ही आसान है boodmo.com से। ऑनलाइन आप अपनी गाड़ी के Spare Parts, A to Z Spare Parts इस पर प्रोवाइड किए गए हैं। आप genuine Spare Part genuine price पे परचेज कर सकते हैं और contactless delivery pan India shipping मिलती है। बस आपको करना क्या है,
लॉगिन करिए boodmo.com के मोबाइल ऐप से। इसके बाद आप विन नंबर से अपनी गाड़ी को सर्च कर सकते हैं, नहीं तो मेक मॉडल एंड वेरिएंट सेलेक्ट करिए, आपके सामने स्पेयर पार्ट की लिस्ट ओपन हो जाएगी। यहाँ पे आप लिस्ट सेलेक्ट कर सकते हो, ओरिजिनल कैटलॉग भी दे रखा है। जब आप ओरिजिनल कैटलॉग में जाएंगे तो पूरा एक चार्ट आ जाएगा। यहाँ से आप अब डिजायर्ड स्पेयर पार्ट को सेलेक्ट करिए और ईजिली बाय कर लीजिए।
चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं अपने इस वीडियो को। Titanium वेरिएंट फ्री स्टाइल का पेट्रोल एंड डीजल दोनों में आता है। 5 स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन में seven lakhs nine thousand rupees petrol का एक्स शोरूम कॉस्ट है और eight lakhs nineteen thousand rupees diesel का एक्स शोरूम कॉस्ट है। ये जो कलर आप देख रहे हैं ये है इसका स्मोक ग्रे कलर। इसके अलावा इसमें आएंगे कलर चॉइसेस मिल जाएंगी canyon red, moon dust silver, white gold, diamond white and ruby red colours. आ, तो दोस्तों सबसे पहले आप देख लीजिए इस गाड़ी का फ्रंट लुक। तो ये देखिए फ्री स्टाइल Titanium वेरिएंट का फ्रंट लुक आपके सामने है। यहाँ पे अगर इसके रेडिएटर ग्रिल की बात करेंगे तो देखिए ये आ, देखिए पियानो ग्रेस कलर इसमें आपको मिलेगा। ग्रिल भी जो है देखिए शाइन कर रही है, सेंटर पे फोर्ड का लोगो है। फ्रंट के बम्पर्स आप देख सकते हैं इस गाड़ी के, ये दिए हुए हैं डुअल टोन कलर्स में, बॉडी कलर और ब्लैक फिनिश है। फॉग लैंप्स आपको इस वेरिएंट में नहीं मिलेंगे। इसके अलावा हेडलैम्प्स की बात करेंगे तो ये देखिए इसमें हाइलोजन रिफ्लेक्टर हेडलैम्प्स दे रखे हैं, इंडिकेटर्स उसी में इंसर्ट हैं और पोजिशनिंग लैंप भी आपको हेडलैम्प्स के अंदर ही मिलेंगे। तो ये देख लिया आपने इस गाड़ी का, देख लीजिए हाँ, कंप्लीट यहाँ से हाँ, फ्रंट लुक आप चेक कर सकते हैं। फ्रंट के बाद चलते हैं जरा हम साइड प्रोफाइल को एक्सप्लोर करने। तो ये देख लीजिए ये है इस गाड़ी का कंप्लीट साइड प्रोफाइल आपके सामने। इसकी लेंथ 4 मीटर से कम है, सारे डायमेंशंस आप स्क्रीन पे देख लीजिए। यहाँ से देखिए आपको प्रॉपरली इसका साइड प्रोफाइल समझ में आ रहा होगा। फीचर्स को एक्सप्लोर करेंगे तो आ, ये देखिए इस वेरिएंट में आपको मिल जाएंगे ये ग्रे कलर के एलॉय व्हील्स। ये डिज़ाइन आपके सामने है। टायर साइज़ देख लेते हैं कहाँ पे लिखा है, ये देखिए One eighty five oblique sixty R fifteen inch के ये व्हील्स इसमें लगे हुए हैं। इसके अलावा इसको जो डिज़ाइन किया गया है, ये देखिए एसयूवी लुक दिया है, जिसकी वजह से इस पर देखिए व्हील आर्क क्लैडिंग जो है, इसमें यहाँ पे आर्चेस देखने को मिलेंगे ब्लैक रंग के और साइड में डोर में भी देखिए नीचे तरफ़ क्लैडिंग दे रखी है, जो कि इस गाड़ी को प्रॉपर एक एसयूवी लुक देती है और साथ में स्क्रैचेस से भी प्रोटेक्ट करती है। और यहाँ पे डोर्स पे देखिए तो ये इस तरीके का ब्लैक पेंट आपको मिलेगा। देखिए जो इस गाड़ी के लुक्स को स्पोर्टी बनाता है और साथ में स्क्रैचेस से भी प्रोटेक्ट करता है। आउटसाइड मिरर्स जो हैं वो आपको मिल जाएँगे इसमें बॉडी कलर्स में, उसी में साइड के टर्न इंडिकेटर्स इंसर्ट किए हुए हैं। हैंडल्स देखिए तो यहाँ पे आपको इसमें मिलेंगे बॉडी कलर्स में और टॉप में देखेंगे तो ये देखिए bridge type sporty roof rails मिल जाएगी। सिल्वर फिनिश की यहाँ पे रूफ रेल्स प्रोवाइड की गई है जो कि इस गाड़ी को स्पोर्टी लुक देती है और टॉप में देखेंगे तो यहाँ पे पोल टाइप रूफ अंटीना भी मिल जाएगा। तो यहाँ पे आपने देख लिया इस गाड़ी यानी फ्री स्टाइल का Titanium Variant का फ्रंट एंड साइड प्रोफाइल। चलिए चलते हैं हम इसके रियर को एक्सप्लोर करने। दोस्तों ये है फ्री स्टाइल Titanium Variant का रियर प्रोफाइल। ये देखिए आपके सामने बैजिंग्स की बात करेंगे तो यहाँ पे लेफ्ट हैंड साइड पे फ्री स्टाइल की बैजिंग है, सेंटर पे फोर्ड की बैजिंग देखने को मिलेगी और ये देखिए टाइटेनियम की भी आपको क्रोम पे बैजिंग यहाँ पे गाड़ी में प्रोवाइड की गई है। रियर बम्पर्स आपके सामने है, जिसमें देखिए यहाँ पे बॉडी कलर्स ब्लैक फिनिश जो नंबर प्लेट वाला एरिया उसमें ब्लैक फिनिश का यूज़ है। और ये देखिए इसमें स्किड प्लेट्स जो हैं ये दे रखी हैं सिल्वर फिनिश में, जो कि इस गाड़ी को ठीक है स्पोर्टी लुक दे रही हैं। इसके अलावा यहाँ पे देखिए एक रिवर्स पार्किंग कैमरा, जो कि यहाँ पे देखिए कैमरे का लेंस है वो भी यहाँ पे प्लेस किया गया है, जो कि मदद करता है गाड़ी को बैक करने में। इसके अलावा टेल लैंप्स डिज़ाइन में आपको चेक करा देता हूँ। तो ये देखिए साइड तक इस गाड़ी के टेल लैंप्स गए हैं, बल्ब बेस्ड टेल लैंप्स आपको इसमें मिलेंगे। आ, ये वेरिएंट है टाइटेनियम, तो इसमें डिफॉगर्स रियर वाइपर को प्रोवाइड नहीं किया गया है। ऊपर की तरफ एक इंटीग्रेटेड स्पॉइलर मिल जाएगा और उसी में देखिए यहाँ पे लगा हुआ है हाई माउंटेड स्टॉप लैम्प। तो ये हो गया दोस्तों इस गाड़ी के कंप्लीट एक्सटीरियर प्रोफाइल की बात। चलिए अब इंटीरियर को एक्सप्लोर करते हैं और आपको पहले तो मैं कीज चेक करवा देता हूँ। तो इसमें जो है ये देखिए इस तरीके की, एक मिनट में चेक करवाता हूँ। ये देखिए आपको स्मार्ट कीज़ मिलेंगी, जिसमें जो है यहाँ पे देखिए unlock, lock and boot opener का बटन दिया हुआ है। बैक साइड में देखिए फोर्ड की ब्रांडिंग मिलेगी। स्टार्ट करते हैं हम सबसे पहले इसके बूट से। तो यहाँ पे इस पे देखिए एक तो ये बटन दिया हुआ है, अगर आपको इसका टेल गेट ओपन करना है तो इस बटन को बस दो बार प्रेस करिए। ये देखिए ये अनलॉक हो गया। बाकी यहाँ पे देखिए की इंसर्ट भी है, इसके आप की से भी इसको ओपन कर सकते हैं। चलिए अब आपको दिखाता हूँ इसका बूट। तो ये देखिए इसमें आपको 257 लीटर्स का ये देखिए बूट में स्पेस मिलेगा। बूट लैम्प भी देखिए इसमें प्रोवाइड किया गया है, लेकिन पार्सल ट्रे जो है वो आपको इसमें कंपनी फिटेड नहीं आएगी। तो यहाँ पे देखिए ये ओपन स्पेस है। ब्रैकेट्स ज़रूर आपको मिल जाएंगे इसमें, पार्सल ट्रे को आप अलग से परचेस करके ईजिली इसमें लगवा पाएंगे। बाकी इसका जो स्पेयर व्हील है वो रखा हुआ है इस फ्लैप के नीचे।
ये देखिए, ये है इस गाड़ी का स्पेयर व्हील। बाकी व्हील्स एलॉयज़ में है, लेकिन स्पेयर व्हील जो है वो आपको स्टील पे मिलेगा। और साथ में यहाँ पे देखिए येलो रंग का स्टिकर है जिसमें लिखा हुआ है 80 किलोमीटर पर आवर की स्पीड लिमिट लगी हुई है। क्यों लगी है बता देता हूँ। टायर साइज़ जरा पहले आप चेक कर लीजिए। तो ये देखिए यहाँ पे इसमें टायर साइज़ लिखे हैं स्पेयर व्हील्स के 175 five oblique sixty five R fourteen inch. बाकी व्हील्स जो हैं वो 15 इंच के हैं, लेकिन इसका स्पेयर व्हील 14 इंच का है, जिसकी वजह से ये हो गया एक इंच छोटा। और जब इसको आप यूज़ करिए तो गाड़ी को मैक्सिमम 80 तक रखिए, उसको ऊपर ना ले जाइए, गाड़ी बबलिंग करेगी। हालांकि नॉर्म्स में होता जा रहा है, आप देखिए ज़्यादातर गाड़ियों में स्पेयर व्हील छोटा देने लगे हैं। आ, बाकी इसकी जो ये पीछे की सीट्स हैं, ये आप इसको बेंड कर सकते हैं। लगेज स्पेस अगर बढ़ाना चाहते हैं तो यहाँ पे देखिए इस टाइप का बटन है, इसको करिए प्रेस और इसकी सीट को ये देखिए आगे की तरफ गिरा दीजिए और बन जाएगा एक्सटेंडेड लगेज स्पेस। चलिए दोस्तों बंद करता हूँ इसके ट्रंक गेट को और अब एक्सप्लोर करते हैं इसके केबिन को। तो सबसे पहले तो आप इसका इंटीरियर चेक कर लीजिए, चारकोल ब्लैक कलर में ये देखिए इस गाड़ी का इंटीरियर है, यहाँ पे आप देख सकते हैं। ऊपर की तरफ अगर रूफ भी देखेंगे तो ये भी देखिए इसमें ब्लैक कलर की ये देखिए दी हुई है। तो ऑल ब्लैक इंटीरियर मिलता है। कुछ जगह पे यहाँ पे देखिए ये जो एसेंट्स हैं ये ज़रूर आपको इसमें ब्राउन कलर के मिल जाएंगे। इंटीरियर को थोड़ा सा प्रीमियम बना देते हैं ये देखिए। और स्टीयरिंग पे तो ब्लैक पियानो फिनिश का यूज़ किया गया है। फीचर्स को थोड़ी देर में एक्सप्लोर करते हैं। इस गाड़ी पे स्मार्ट कीज आती हैं और इंजन स्टार्ट स्टॉप बटन आता है। बस की को गाड़ी के अंदर रखिए, इस बटन को करिए प्रेस और ये इग्निशन ऑन हो गया। अगर आपको इसको स्टार्ट करना था तो क्लच को प्रेस करके बटन प्रेस करते तो गाड़ी स्टार्ट हो जाती। आगे के फीचर्स को थोड़ी देर में एक्सप्लोर करते हैं, पहले ज़रा चलते हैं इसके पीछे की सेटिंग्स को चेक करने। पीछे का डोर ये है आपके सामने, ऑल फोटोज़ पावर विंडोज़ आते हैं तो यहाँ पे देखिए पावर विंडो का स्विच मिल जाएगा। ये देखें, नहीं ये हार्ड है, सॉफ्ट नहीं दिया हुआ है। पीछे की तरफ म्यूजिक सिस्टम के स्पीकर्स लगे हुए हैं। इनसाइड डोर हैंडल्स जो है वो ब्लैक देखिए फिनिश में मिलेगा। आ, बाकी ये रही इस गाड़ी के पीछे की सेटिंग्स आपके सामने। ये देखिए ये बनी हुई है हाइट एडजस्टेबल हेडरेस्ट के साथ, सेंटर पे कोई भी आर्म रेस्ट नहीं मिलेगा। सीटों की डिज़ाइन आप देख सकते हैं, फैब्रिक मटेरियल में ये सीटें बनी हैं। पीछे की सेटिंग्स में मेरी हाइट है five foot eight inch, driving seat मेरे हाइट के अकॉर्डिंग सेट है। और यहाँ पे देखिए आपको इतना इसमें मिलेगा लेग रूम, अच्छा लेग रूम दिया है। सीटें देखिए हल्की सी अंदर तरफ दबी हुई है। पॉकेट्स देखते हैं तो नहीं, पॉकेट वगैरह आपको इसमें बैक सीट्स में है, है। ये देखिए इस साइड पे पॉकेट दी हुई है, बट इस साइड पे पॉकेट आपको नहीं मिलेगी। रियर एसी वेंट्स नहीं आते इसमें। यहाँ पे देखिए बॉटल होल्डर मिल जाएगा। एक बार यहाँ पे बैठ के ऊपर तरफ देख लीजिए, देखिए असिस्ट ग्रिप्स हैं विद कोट होल्डर।
इस साइड पे भी देखिए ग्रिप विथ कोट होल्डर दिया हुआ है। आ, तो दोस्तों ये देख लिया आपने, इसकी पीछे की सेटिंग को चेक कर लिया। चलिए बढ़ते हैं हम आगे की तरफ और ड्राइविंग फ्लोर चेक करवा देते हैं। तो यहाँ पे देखिए लगे हुए हैं चारों पावर विंडो के स्विच, चाइल्ड विंडो लॉक का बटन है और ये जो ड्राइविंग साइड का विंडो है वन टच अप है। एक मिनट पहले आपको वन टच डाउन चेक करा दूँ। देखिए एक बार में ही पूरा नीचे जा रहा है और जब ये ऊपर जाएगा तो ये एंटी पिंच है। देखिएगा जैसे मेरे हाथ को इसने सेंस किया ये रोल बैक हो गया बिना कोई मेरे हाथ को चोट पहुंचाए। बाकी स्पीकर्स यहाँ पे भी आपको मिल जाएंगे। आगे के डोर पे मैप पॉकेट वाटर होल्डर दे रखी है। आउटसाइड मिरर्स इसके इलेक्ट्रिक हैं, इलेक्ट्रिक फोल्ड भी हैं और इलेक्ट्रिक देखिए फोल्ड हो गए, अनफोल्ड हो गए। एडजस्ट कर लीजिए इनके ग्लासेस को, तो ये electric fold unfold and adjust मिल जाएंगे। बाकी यहाँ पे देखिए तो ये डोर इसका प्लेट्स भी फ्री स्टाइल की मार्किंग के साथ देखिए इसमें दी हुई है, जो कि इस गाड़ी को प्रीमियम बनाती हैं और साथ में इस पैनल को प्रोटेक्ट भी करती हैं। आ, फ्रंट की सीटें चेक कर लीजिए, ये देखिए ये भी हाइट एडजस्टेबल हेडरेस्ट के साथ हैं और जो इसकी ड्राइविंग सीट है ये भी हाइट एडजस्टेबल दे रखी है। देखिए ये लीवर है हाइड्रोलिक, इसकी सीट को आप ऊपर नीचे एडजस्ट कर सकते हैं, अच्छा फीचर है, अपने अकॉर्डिंग आप ड्राइविंग सीट को सेट कर लीजिए। बाकी आ, एक बार ज़रा एक झलक इसके डैशबोर्ड की देख लीजिए। फ्री स्टाइल Titanium Variant मैं आपको दिखा रहा हूँ 2021, जो कि अब बेस वेरिएंट बन गया है। आ, बैठते हैं हम ज़रा गाड़ी के अंदर और अब एक झलक आप पहले तो देख लीजिए इस गाड़ी के डैशबोर्ड की, आगे के साइड के इंटीरियर की। तो ये देखिए ना, ये देखिए इस साइड से आपको दिखाता हूँ। तो यहाँ पे ये हेडलैम्प को ऑपरेट करने का नॉब है, ये यहाँ से भी आप इसके ट्रंक गेट को ओपन कर सकते हैं। ये रियर फॉग लैम्प्स को ऑन ऑफ करने का बटन दिया हुआ है। इस साइड पर अगर नीचे देखेंगे तो यहाँ पे देखिए फ्यूल कैप को ओपन करने का लीवर है। इसमें पेट्रोल पे 42 लीटर्स का फ्यूल टैंक आता है और डीजल पे आता है 40 लीटर्स का फ्यूल टैंक। आ, बाकी स्टेयरिंग, इसमें इलेक्ट्रॉनिक पावर स्टेयरिंग मिल जाएगा। देख लीजिए इसके डिज़ाइन को। आ, ये स्टेयरिंग टिल्ट है, ये देखिए इसको आप ऐसे टिल्ट ऊपर नीचे सेट कर सकते हैं। यहाँ पे सेफ्टी के लिए देखिए एक एयर बैग मिल जाएगा। दूसरा एयर बैग जो है वो फ्रंट पैसेंजर के सामने दिया हुआ है। साथ में इसमें A B S, E B D और भी कई सारे सेफ्टी फीचर्स मिलते हैं। इसमें ट्रैक्शन कंट्रोल भी दे रखा है, जिसका देखिए यहाँ पे बटन दिया हुआ है, यहाँ से आप इसके ट्रैक्शन कंट्रोल को ऑन ऑफ कर सकते हैं। साथ में इसमें हिल होल्ड कंट्रोल और भी कई सारे सेफ्टी फीचर्स हैं जो आप स्क्रीन पर चेक कर लीजिए। चलिए अब आपको दिखाता हूँ इसका इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर। तो ये देखिए ये है इसका इंस्ट्रूमेंट पैनल आपके सामने, जिसमें इस साइड पे फ्यूल गॉज है, इधर आरपीएम मीटर है और यहाँ पे देखेंगे तो स्पीडोमीटर दिया है। इधर नीचे की तरफ मिल जाएगा मल्टी इंफॉर्मेशन डिस्प्ले। इसका इंफॉर्मेशन चेंज करने के लिए यहाँ से आप ऐसे स्विच कर सकते हैं। देखिए कई सारी इंफॉर्मेशन बता रहा है यहाँ पे, ये देखिए चेक कर लीजिए। माइलेज भी है, डिस्टेंस टू एम्प्टी भी है, आउटसाइड एटमॉस्फेरिक टेम्परेचर दिखा रहा है, इंजन टेम्परेचर, कौन सा डोर ओपन है वो भी ये शो करेगा। तो इस तरीके की कई सारी इन्फॉर्मेशन आपको मिल जाएंगी इस गाड़ी के इंस्ट्रूमेंट पैनल पे। चलिए बात करते हैं सेंटर कंसोल की। तो ये देखिए, ये है इस गाड़ी का सेंटर कंसोल का डिज़ाइन आपके सामने। एक बार ज़रा मैं पहले तो यहाँ पे ऊपर करके इसके डैशबोर्ड को चेक करवा दूँ। तो ये देखिए, ये है इस गाड़ी के डैशबोर्ड का डिज़ाइन। म्यूजिक सिस्टम आपको इसमें मिलेगा फ्लोटिंग टाइप, सेवन इंच का ये टच इंफोटेनमेंट सिस्टम दिया हुआ है, जिसमें इनबिल्ट नेविगेशन भी आता है। ये देखिए, ये इसमें इनबिल्ट नेविगेशन मिल जाएगा। ये जो कंट्रोल्स आप देख रहे हैं यहाँ पे म्यूजिक सिस्टम को ऑपरेट कर सकते हैं। ये ब्लूटूथ कनेक्टिविटी के साथ आता है, फ़ोन को भी आप पेयर कर सकते हैं, कॉलिंग फीचर भी यूज़ कर सकते हैं। ये जो है आ, इसमें मिल जाएगा hazard warning light switch, press करिए, इंडिकेटर्स ब्लिंक करने लगेंगे। मैनुअल एसी आपको इस वेरिएंट में मिलेगा, तो यहाँ पे मैनुअली आपको इसको ऑपरेट करना होगा। ज़्यादातर देखिए थोड़ा सा स्पेस दिया हुआ है कुछ सामान रखने के लिए। इस साइड पे देखेंगे तो यहाँ पे देखिए ये मिल जाएगा पेन ड्राइव लगाने के लिए यूएसबी पोर्ट, ऑक्सिलरी पोर्ट है और फ्रंट में 12 वोल्ट का पावर आउट दिया हुआ है। मोबाइल चार्जर या कुछ और इसमें आप लगा सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पे देखिए कुछ स्टोरेज स्पेसेस मिल जाएंगे, कप होल्डर दिया हुआ है। ऊपर तरफ देखेंगे तो इसमें देखिए यहाँ पे एक लीवर है, manual inside day night rear view mirror दे रखा है। यहाँ पे देखेंगे तो ये देखिए इस गाड़ी की मैप लाइट्स दी हुई हैं। सनवाइजर्स के बैक साइड पे फ्लैप के साथ वैनिटी मिरर है और ड्राइविंग साइड पे बस ये देखिए टिकट होल्डर दिया हुआ है। चलिए ग्लव बॉक्स चेक करवा देता हूँ। तो ये देखिए ये है इस गाड़ी का ग्लव बॉक्स और ये विद इल्यूमिनेशन है। ये देखिए यहाँ पे लाइट भी इसमें देखिए दी हुई है। आ, तो दोस्तों आपने देख लिया इस गाड़ी के सारे features. Titanium variant free style का मैंने आपको दिखाया। चलिए बात करते हैं इसके ट्रांसमिशन की। तो ये पर्टिकुलर वेरिएंट पेट्रोल में आपके सामने खड़ा हुआ है। ये पेट्रोल लीजिए चाहे डीजल लीजिए, दोनों ही सेम गाड़ियां हैं, सेम फीचर्स मिलते हैं और इसमें ट्रांसमिशन भी दोनों में सेम आता है, फाइव स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन में, जिसमें रिवर्स गियर यहाँ पे पीछे तरफ लगेगा। देखिए ऐसे लगाइए इसमें रिवर्स गियर और ये देखिए इसका कैमरा एक्टिवेट हो गया विद गाइडलाइंस है, पीछे का व्यू दिखाएगा तो आपको मदद मिलेगी गाड़ी को बैक करने में। तो चलिए दोस्तों आपने देख लिया इस गाड़ी के सारे फीचर्स। चलिए अब हम दिखा देते हैं इसके इंजन को भी। बोनट होगा ओपन यहाँ से।
दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं फ्री स्टाइल के पेट्रोल इंजन की। तो ये 1.2 लीटर पे आता है, तीन सिलेंडर पे बना हुआ है, जिसका डिस्प्लेसमेंट है double one nine four C C का, मैक्सिमम पावर बनाता है 96 पी एस का 6500 आर पी एम पे एंड टॉर्क है 119 एन एम का 40 टू 50 आर पी एम पे। ये फाइव स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन में आती है, जिसका माइलेज क्लेम किया गया है 18.5 किलोमीटर पर लीटर में। डीजल इंजन की बात करेंगे तो ये 1.5 लीटर का है, जो कि फोर सिलेंडर बना हुआ है 1499 सीसी इसकी डिस्प्लेसमेंट है। मैक्सिमम पावर बनाता है 100 पीएस का 3750 आरपीएम पे एंड टॉर्क है 215 एनएम का 1750 से लेके 2500 आरपीएम तक। ये भी फाइव स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन में आती है, जिसका माइलेज क्लेम है 23.8 किलोमीटर पर लीटर में। फ्री स्टाइल में फोर्ड पास टेक्नोलॉजी भी आपको मिलेगी, मोबाइल ऐप के थ्रू आप गाड़ी के आ, कुछ फीचर्स और जैसे कि ट्रैकिंग वगैरह आप कर पाएंगे। सो, दोस्तों आपने देखी 2021 फ्री स्टाइल का Titanium Variant जो कि अब Base Variant बन गया है। इस गाड़ी को आपने एक्सटीरियर से देख लिया, इंटीरियर से देख लिया, सारे फीचर्स मैंने आपको अपने इस वीडियो में दिखाए। अब आप बताइए ये गाड़ी आपको कैसी लगी, हमारे कमेंट सेक्शन में जाके बताइएगा। वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ Like & Share करना मत भूलिएगा। Channel को Subscribe करके हमें Support ज़रूर कर दीजिएगा। मैं आपके सामने और भी गाड़ियों के रिव्यूज़ लाता रहूँगा। तब तक के लिए अपना रखिए ख्याल। Thank you.